जिस बिमारी के खिलाब जिन्दगी पर लड़ाई लड़ी, पार्लामेंट को जगाया, देश को जगाया, कुछ बेस्ट एड इंटरेस्ट गुरूपों ने उस सारे हाथ से को पुरानी बातों को भुला करके उनी के माथे पर मड़ दिया। लेकिन योगी जी डिगे नहीं, डरे नहीं, जिस मुद्दे को लेकर के 30-40 साल से वो लगातार काम कर रहे थे, उसको उन्होंने छोड़ा नहीं, और अभी जो आंकड़े दे रहे थे, वो आंकड़े, मैं नहीं जानता हूँ मिडिया की ध्यान में आयेगा कि नहीं आयेगा, जिस गंबीर बिमारी, जिसका मूल कारण गंदगी, और हमने हमारे हजारों बच्चे खो दिये, काफी मात्रा में सफलता के साथ, योगी जी की सरकार आगे बढ़ रही है, मैं उन्हें इस मानवता के पवित्र कारे में स्वच्चता को बल दे करके बच्चों की जिन्दगी बचाई है, इसके लिए इसमें जुड़े हुए सब किसी को, नागरीकों को, परिवारों को, संस्ताओं को, सरकार को, हर किसी को बढ़ाई देता हूँ, और एक प्रकार चे आभार व्यक्त करता हूँ, साथियों, परियावरण, और स्वास्थ से ही जुड़ा एक और विश्चा है, जल संकट, और जल संकट का उपाय है, जल जीवन मिशन, इस मिशन के तहट, जल संवरक्षन, और हर गर जल पहुचाने पर, बल दिया जा रहा है, जल जीवन मिशन का बहुत बड़ा लाब, हमारे गाउं में रहने वाले लोगों को मिलेगा, किसानों को मिलेगा, और सबसे बड़ी बात, हमारी माता और बहनों को सुवीधा मिलेगी, पानी पर खर्च कम होने का सीधा मटब है, कि उनकी बच्चत भी बढ़ेगी, साथियों, किसानों की आए बढ़ाने में, पशुपालन और दूसरे वैवसायों का भी, बहुत बड़ा रोल है, पशुपालन हो, मचली पालन हो,